हेलो एवरीवन, मेरा नाम है साधना और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel home science education पे। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं गृह विज्ञान का अर्थ, गृह विज्ञान की परिभाषा और इसके इतिहास के बारे में। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरे आने वाले हर एक नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, तो चलिए बिना के बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे गृह विज्ञान का अर्थ क्या होता है। तो गृह विज्ञान जो है यह जैसा कि आप देख पा रहे हैं, गृह और विज्ञान, गृह विज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है। ये दो शब्द क्या है, गृह है और विज्ञान है। अब गृह विज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है। अब गृह और विज्ञान दोनों का अर्थ हम लोग अलग अलग देख लेते हैं। तो गृह का अर्थ होता है घर और विज्ञान का अर्थ होता है व्यवस्थित ज्ञान। घर जहां आप रहते हैं, जहां आप निवास करते हैं, वो होता है घर। और विज्ञान जो होता है उसका अर्थ है वैज्ञानिक रूप से या क्रमबद्ध। इस प्रकार जो है घर को क्रमबद्ध और व्यवस्थित या वैज्ञानिक तरीके से चलाना क्या कहलाता है, गृह विज्ञान कहलाता है। गृह विज्ञान के अंतर्गत हम लोग घर से संबंधित जितने भी पहलू होते हैं उन सबका व्यवस्थित अध्ययन पढ़ते हैं, व्यवस्थित ज्ञान प्राप्त करते हैं गृह विज्ञान के अंतर्गत, जिसमें मुख्य रूप से हम आवास, स्वच्छता, सिलाई सिलाई, भोजन, कढ़ाई, गृह सज्जा, शरीर रचना एवं स्वास्थ्य रक्षा, आय व्यय का बजट बनाना, सदाचार, वस्त्रों की प्रकृति तथा चुनाव, उनकी धुलाई तथा रख रखाव आदि जो है गृह विज्ञान के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं, जानते हैं, सीखते हैं। अब गृह विज्ञान जो होता है, गृह विज्ञान कला और विज्ञान दोनों है। गृह विज्ञान कला और विज्ञान दोनों कैसे है, इसको हम लोग एक उदाहरण से समझ लेते हैं। जैसे जो भी खाद्य पदार्थ, जो भी भोज्य पदार्थ हम खाते हैं, इनकी हमारे बॉडी में क्या उपयोगिता है, ये हमको क्या कौन बताता है, विज्ञान बताता है। ठीक है, कौन बताता है गृह विज्ञान विज्ञान जो भी पोषक तत्व है, पोषक तत्व देखिए, जब तक आपको विज्ञान के बारे में पता नहीं रहेगा तो आपको नहीं पता रहेगा कि हमारे जो भी भोज्य पदार्थ हैं, जो भी हम खाना खा रहे हैं, उनमें कौन कौन से पोषक तत्व हैं। तो जो भी पोषक तत्व हैं और इनकी हमारे बॉडी में क्या उपयोगिता है, किस पोषक तत्व का क्या कार्य है, ये सब हमको कौन बताता है, विज्ञान बताता है। और कला कैसे है, जैसे भोजन को किस तरीके से परोसना है, भोजन के परोसने के तरीके को, जैसे हम कपड़े पहनते हैं तो कपड़ा किस व्यक्ति को किस तरीके के कपड़े पहनने चाहिए, और घर की जो साज सज्जा है वो किसके अंतर्गत आता है, कला के अंतर्गत आता है। तो गृह विज्ञान में जैसा कि आपने देखा कि गृह विज्ञान के अंतर्गत हम लोग क्या क्या पढ़ते हैं, सिलाई कढ़ाई पढ़ते हैं, गृह सज्जा पढ़ते हैं, पाक कला पढ़ते हैं, वस्त्रों की प्रकृति के बारे में पढ़ते हैं, वस्त्रों का चुनाव के बारे में पढ़ते हैं। जितने भी घर के अंदर जो भी विभिन्न पहलू आते हैं उन सबका हम लोग वैज्ञानिक तरीके से और कलात्मक तरीके से अध्ययन करते हैं। इसलिए हम ये कहते हैं कि गृह विज्ञान जो है कला और विज्ञान दोनों है।
विज्ञान और कला का जो यह समन्वय है वो हमारे जीवन के हर क्षेत्र में काम आता है। वो कैसे काम आता है? जैसे घर जिसमें आप रहते हैं वहाँ भी विज्ञान और कला का आ, कला का विज्ञान और कला दोनों देखने को मिलता है आपको। भोजन जो आप खाते हैं, वस्त्र जो आप पहनते हैं, परिवार जिनकी आप देखभाल करते हैं, संसाधन जिनका आप इस्तेमाल करते हैं, वातावरण जो आपके आसपास है और दक्षता जो कि एक सफल करियर बनाने के लिए आवश्यक है। हर इन सब क्षेत्र में विज्ञान और कला दोनों का समन्वय देखने को मिलता है। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे गृह विज्ञान की परिभाषा। गृह विज्ञान की परिभाषा क्या है? तो गृह विज्ञान जो है शिक्षा की वह विधा है जिसके अंतर्गत पाकशास्त्र, पोषण, गृह अर्थव्यवस्था, आंतरिक सज्जा, वस्त्र एवं परिधान, गृह निर्माण आदि का अध्ययन किया जाता है। गृह विज्ञान क्या है? एक तरीके की वह विधा है जिसके अंतर्गत पाकशास्त्र यानी कि भोजन के पकाने के तरीके को, साइंटिफिक तरीके से भोजन को कैसे पकाना है वो हम लोग गृह विज्ञान के अंदर अंतर्गत सीखते हैं। पोषण देखते हैं। पोषण क्या पोषण क्या होता है? पोषण एक तरीके की प्रक्रिया होती है जिसके अंतर्गत हम भोजन को ग्रहण करते हैं। भोजन हमारी बॉडी में जाता है, बॉडी में जाने के बाद उसका डाइजेशन होता है, डाइजेशन होने के बाद उसका एब्जॉर्प्शन होता है, एब्जॉर्प्शन होने के बाद जो भी उसके जिनकी जो भी पोषक तत्व होते हैं वो ब्लड के थ्रू पूरी बॉडी में पहुंचाए जाते हैं और जो भी चीज़ें वेस्ट होती है वेस्ट के रूप में बाहर निकल जाते हैं। ठीक है, तो ये होता है एक पोषण, पोषण होता है। गृह अर्थशास्त्र, गृह अर्थशास्त्र क्या होता है कि जैसे हमारे हमको घर का घर में पारिवारिक परिवार का बजट बनाना है, हमारी आय क्या है, हमको किस हिसाब से उसको व्यय करना है, वो गृह अर्थशास्त्र के अंतर्गत आता है। आंतरिक सज्जा, घर को सजाने का तरीका, वस्त्र एवं परिधान, वस्त्र एवं परिधान, वस्त्र एवं परिधान आप समझ सकते हैं कि वस्त्रों का हमको चुनाव कैसे करना चाहिए और वस्त्रों को, वस्त्रों की प्रकृति कैसी है। आप लोग टेक्सटाइल पढ़ते हो, टेक्सटाइल में भी ये सब चीजें, टेक्सटाइल भी तो गृह विज्ञान का ही पार्ट है, तो वस्त्र एवं परिधान टेक्सटाइल का जो पार्ट है वो भी गृह विज्ञान के अंतर्गत आता है। गृह निर्माण आदि का अध्ययन जो है गृह विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। अब हम लोग देखते हैं कि आगे देखते हैं, गृह विज्ञान जो है वह सामाजिक विज्ञान है जो घर परिवार से संबंधित समस्त आवश्यकताओं एवं योजनाओं का व्यवस्थित अध्ययन करता है। व्यवस्थित अध्ययन कैसे करता है? क्योंकि विज्ञान, गृह विज्ञान जो है विज्ञान है, विज्ञान इसमें विज्ञान भी है और कला भी है, तो ये अगर विज्ञान है तो वह व्यवस्थित अध्ययन उसके अंतर्गत किया जाएगा। ठीक है, तो व्यवस्थित अध्ययन करता है तथा पारिवारिक सुख सुविधाओं में वृद्धि करने के लिए सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करता है। अब देखिए यहाँ पे कुछ परिभाषा दी गई हैं। अमेरिकन होम इकोनॉमिक्स एसोसिएशन के अनुसार गृह विज्ञान की क्या परिभाषा है? गृह अर्थव्यवस्था शिक्षा का विशिष्ट विषय है। इसके अंतर्गत आय व्यय, भोजन की स्वच्छता एवं रुचिपूर्णता, वेशभूषा और आवास आदि के रुचिपूर्ण एवं उपयुक्त चुनाव तथा तैयारी और परिवार एवं मानव समुदायों द्वारा उनके उपयोग का अध्ययन किया जाता है। ठीक है, ये किसने परिभाषा दी? अमेरिकन होम इकोनॉमिक्स एसोसिएशन ने गृह विज्ञान की परिभाषा दी। ठीक है, नेक्स्ट है दिल्ली के लेडी इरविन कॉलेज के गृह विज्ञान संस्थान के अनुसार, दिल्ली के लेडी इरविन कॉलेज के गृह विज्ञान संस्थान के अनुसार गृह विज्ञान की क्या परिभाषा दी गई? वह परिभाषा है गृह विज्ञान वह व्यावसायिक विज्ञान है जो अपने अध्ययनकर्ताओं को सफल पारिवारिक जीवन व्यतीत करने, सामाजिक तथा आर्थिक समस्याओं को हल करने और सुखमय जीवन यापन करने की दशाओं का ज्ञान कराता है। यह परिभाषा किसने दी? दिल्ली के लेडी इरविन कॉलेज के गृह विज्ञान संस्थान ने दी। यह होगी परिभाषा। और हम लोग देख लेते हैं गृह विज्ञान का इतिहास। ठीक है, तो गृह विज्ञान का इतिहास अगर आप लोग डिटेल में जानना चाहते हैं, यहाँ पे मैं इसको शॉर्ट में समझाऊंगी। अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो मैंने इसके लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनाए हैं, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि गृह विज्ञान का इतिहास क्या रहा है। तो गृह विज्ञान विषय के विकास का मुख्य श्रेय जो है औद्योगिकरण सभ्यता को माना जाता है। यह औद्योगिकरण जो है, औद्योगिकरण की सभ्यता का विकास जो है उन्नीसवीं शताब्दी में हुआ था। ये अमेरिका और इंग्लैंड जैसे देशों में गृह कार्य करने के लिए नौकरों का अभाव था उस समय उन्नीसवीं शताब्दी में, और इसके लिए उनको समय और श्रम की बचत के लिए उन्होंने क्या किया, उपकरणों का आविष्कार किया। जब उपकरणों का आविष्कार तो हो गया, लेकिन घर में कार्यों को कुशलतापूर्वक करने के लिए उनको वहां पे महिलाओं को शिक्षित करना था। महिलाओं को शिक्षित करेंगे तो ही तो वो जो भी उपकरण उन्होंने बनाए हैं उनका वो समुचित उपयोग कर पाएंगी। तो उन लोगों ने क्या किया कि इसके लिए अमेरिका और इंग्लैंड के जो भी लोग थे उन्होंने क्या किया कि वहाँ के लोगों की, वहाँ की जो महिलाएं थे उनको शिक्षित करना शुरू कर दिया। तो वो शिक्षित क्या किया, गृह विज्ञान विषय को वहाँ बढ़ावा दिया जाने लगा, गृह विज्ञान विषय को पढ़ाया जाने लगा। वहाँ की जो महिलाएं थी गृह विज्ञान विषय पे अध्ययन करने लगी, गृह विज्ञान विषय को पढ़ने लगी। फिर क्या हुआ, अठारहवीं सदी सन 1780 में रसोई घर में विज्ञान की सहायता से कार्य सरलीकरण का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? काउंट रमफोर्ड बेंजामिन थॉमस था। ये जो है 1780 में रसोई घर में जो भी कार्य सरलीकरण क्या था, कार्य सरलीकरण मतलब कि उसमें जो भी उपकरण हो, कार्य सरलीकरण कैसे कर सकते हैं? कार्य सरलीकरण वो होता है जिनमें घर के कार्यों को उपकरणों की सहायता से समय और श्रम की बचत की जा सके। उपकरणों की सहायता से जब भी हम कोई काम, अगर हमको आ, आ, मसाला पीसना है तो अगर हम सिल बट्टे पे पीसेंगे तो उसमें टाइम लगेगा और मेहनत भी लगेगी, लेकिन अगर उसे हम मिक्सर मिक्सर में पीसेंगे तो क्या होगा, हमारा हमारा श्रम श्रम भी कम लगेगा, मेहनत भी कम लगेगी और समय भी बचेगा। तो कार्य सरलीकरण का प्रयोग करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? काउंट रमफोर्ड बेंजामिन थॉमस था। गृह विज्ञान को इसके विकास के प्रथम चरण में गृह अर्थशास्त्र के नाम से जाना जाता था। गृह विज्ञान को इसके विकास के प्रथम चरण में किस किस नाम से जाना जाता था? अर्थशास्त्र के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में, ठीक है। अमेरिका में गृह विज्ञान विषय के विकास में सर्वाधिक योगदान लैंड ग्रांट कॉलेज का रहा है। सन 1909 में American home science economics association की स्थापना हुई। ये S H S E A, ये क्या है? American home science economics association का फुल फॉर्म, शॉर्ट फॉर्म है एच एस ई ए, ठीक है। एच एस ई ए का फुल फॉर्म ये भी पूछा जा सकता है, American home science economics association. इसकी स्थापना कब हुई थी? 1909 ईस्वी में हुई थी। अमेरिका में सर्वप्रथम घरेलू अर्थव्यवस्था विषय को विद्यालयों में एक विज्ञान विषय के रूप में पढ़ाई जाने की अनुशंसा जो की थी वो किसने किया था? कैथरीन ई वीवर ने 1840 में किया था। किसने किया था? कैथरीन ई वीवर ने 1840 में किया था। अमेरिका को गृह विज्ञान विषय का जन्मदाता कहा जाता है। किसको गृह विज्ञान विषय का जन्मदाता कहा जाता है? अमेरिका को, ठीक है। भारत में गृह विज्ञान विषय को शिक्षा के रूप में सम्मिलित करने का श्रेय गुजरात के बड़ौदा स्थित महारानी बालिका उच्च विद्यालय को जाता है। भारत में गृह विज्ञान विषय को शिक्षा के रूप में सम्मिलित करने का श्रेय किसको जाता है? गुजरात के बड़ौदा स्थित महारानी बालिका उच्च विद्यालय को जाता है। और भारत में गृह विज्ञान विषय का विकास जो है बीसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में हुआ। और भारत में मिडिल स्कूलों में अगर देखा जाए तो 1936 में गृह विज्ञान विषय को अनिवार्य कर दिया गया था। देश का पहला विज्ञान गृह विज्ञान कॉलेज दिल्ली में कौन सा कॉलेज खोला गया? लेडी इरविन कॉलेज, जो कि 10 नवंबर 1932 को खोला गया, ठीक है। ये है गृह विज्ञान का इतिहास, गृह विज्ञान का अर्थ, गृह विज्ञान की परिभाषा। वीडियो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताइए कि वीडियो कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो और यूजफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल में आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.